नमस्रा दोस्तों मैं हूँ सौरफ और टेक्सप्रेस के और एक एपिसोड में आपका फिर्स स्वागत है और आज हमारे पास जो न्यूज है वहाँ पे कुछ न्यूज है फोन लॉंज को लेकर और कुछ न्यूज है जो इस्पेशली ओपो एंड रियल्मी यूजर्स को काफी खुश करने वाला है तो भीनावाद कवाए शुरू किया जाए दोस्तों में वीडियो में आने से पहले आपसे रिक्वेस्ट अगर आप चैनल में नए हो डेफिनिटल सब्राइब करें और यूटूब का जो घंटी है उसको डेफिनिटल बजा दीजिए और अगर आपको अगर आपको अगर दोस्तों पहले जो निए वह हम लोगों ने नोट 6 प्रो खरीत लिया है रिद्मी नोट 6 प्रो सामसंग कर नहीं तो रिद्मी नोट 6 प्रो खरीत लिया है और वो 26 अब नवेंबर के अंदर अदर आ जाएगा तो अन्बॉक्सिंग कामेरा कॉम्पेशन नोट 5 प्रो के साथ रिल्मी 2 प्रो के साथ और अगर पॉसिबल हो तो A2 के साथ भी मैं करने की कोशिश करूंगा और अगर आपका कुछ भी अधर रिक्वेस्ट रिक्वेस्टों को लेकर इस्पेशली नू बायर्स के लिए मुझे प्लीज बताएगा जब मैं अन्बॉक् फोन है विद किरिन 980 कि प्रोसेसर आप जानते हो और बहुत ही अच्छा है फोन है यूटूब में इसका काफी रिव्यूज भी है इसका कैमरा जब बहुत ही बढ़िया है लेकिन एक जब बदा दू के जो प्राइसिंग है वह भी भी सही नहीं है पता नहीं किसको के कितना प्राइस होने वाला है लेकिन मैं एक्सपेट कर रहा हूँ के 65 से 75 के बीच इसका प्राइसिंग होने वाला है अच्लिस कोई ना कोई वेरियंट 65 से 75 के बीच होगा या फिर उससे भी ज्यादा हो जकता है डिपेंस अन वेरियंट्स तो डिफिनेटली या फ्लैक्शिफ फो लास्ट एफे डिसमबर में आकर वो लो क्यो यह फोन लॉंच कर रहे है आई रिली डोंट नो जो प्राइसिंग का मुझे बता चाला है निउस प्राइसिंग का जो भी हिंट है उसको देख कर तो मुझे सच पहिं या पे थोरा सा मैं आश्यरी हो चुका हूँ तो पहले देख सको के जो कोर है 632 का वो है क्रायो 250 और 636 में जो कोर है वो है क्रायो 260 इसका मतलब 636 का जो कोर है वो थोड़ा सा पावरफुल है दोनों प्रोसेसर में ही सेम क्लॉक्स में मिल था है 1.8 GHz का तो वहां पे कुछ प्राव्ब्रम नहीं है अब आते GPU के मामले में तो Adreno 506 आपको देखने को मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 632 में और 509 नहीं देखने को मिल जाएगा आपको 636 में तो अगर ग्राफिस की बात किया जाए तो वहां पर भी 636 थोड़ा सा आगे है तो 625 से डेफिनिटली ज्यादा पावरफुल है 625 630 से भी ज्यादा पावरफुल है 632 लेकिन 636 क लेकर नहीं है तो इसको लेकर ही 8C आने वाला है अब दोस्तों 4GB 32GB का एक variant हो सकता है 4GB 64GB का एक variant हो सकता है तो दोस्तों इसके बात मैं यहाँ पर एक डिस्प्ले को लेकर तो जो डिस्पले है वह एक 6.26 इंच का डिस्पले है यहाँ पर आपको नॉच देखने को मिल जो आजकल के दिन में उतना ज्यादा कमन नहीं है बट इस कंप्लेक्टली ओके आइट से जितना दूर मुझे बता है जिना दूर मैंने फेस किया है TFT में के TFT में थोड़ा सा तच का मुझे लगता है तच उतना रिस्पॉंसिब नहीं है 4GB 400GB का वेरियंट होने वाला है तो यहां पर जो बेस वेरियंट उसका प्राइस लगभग 11,000 और जो टॉप वेरियंट उसका प्राइस लगभग 13-14,000 होने वाला है अब देखिए ओनर 8 सी जो फोन है और उसका प्राइसिंग है जो स्पेक्स है वो बिल्कुल मैच नहीं हो रहा है जो मैंने प्राइसिंग को पता है वो चाइना से रिकली मैंने कनफर्ट किया है मैं उमीद करता हूँ कि वो प्राइसिं इंडिया में ना हो मैं उमीद करता हूँ कि जो बेस वेरियंट है चार्ज भी 32GB का उसका प्राइस मोर और लेस 9000 के आसपास होगा 8-9000 उससाथ अचको होना ही नहीं चाहिए क्योंकि जो स्पेक्स वो लोग दे रहा है और जो डिस्प्ले का रिजूशन है जो भी कुछ वो लोग दे रहा है तो उन लोग को प्राइसिंग बहुत स्ट्रेजिकली करना होगा अगर वो लोग चाहना का ही प्राइसिंग या इंडिया पे दे तो 8C मुझे नहीं लगता कि कोई खरे देगा क्या सच में आप इसी विकेशन के साथ एक 4GB 400GB फोन करीद होगे जिसका प्राइस लाग बग 14,000 फे 13,000 हो अब मुझे फ्लीज बताइए कॉमन सेक्शन में तो दोस्तो ओपो ने लांच कर दिया है ColorOS 6 और ColorOS 6 जो है यह और भी ज्यादा फंक्शनालिटी और सिंप्लिसिटी के उपर फोकस कर रहा है अधा सेम ताम यह मशिन लर्निंग के उपर भी फोकस कर रहा है ऐसा जो ओपो ने कहा है तो ColorOS 5.2 में यूज कर रहा हूँ मेरे रि आपके मरजी तो वहां पर वह सही है लेकिन फिर भी उन लोग का अपडेट सही है लेकिन अभी जो भी है मैं जरी तंग आ चुका हूँ यू आई से भी बहुत ज्यादा काम उन लोग को करना है तो आप इस न्यूस से रियल्मी 2 प्रो यूजर्स को थोरा सा यून लोग को अदरिक जर्टे हां कुछ आने वाला है तो डिसनेट्ली होफिल बने रही है, अब आते हैं निक्स न्यूस में जो है về में रियल्मी को लेकर वे किया है किरिंग 17 के साथ जो अनर का मीड रेंज में बेस्ट है और इसके साथ 36 के साथ जो बहुत सरे कंपने यूज करता है इसके बाद मैं होंगा इसके सेलफी कैमेरे के के केके के बिरीडिथी सेल एक और Цेलफी कैमेरे सेसिक यहां पर पहला फोन यूवान वहां पर जो去 नीवगनिशन प्राइस toinish you must make the Essex लेकिन अगर बारातेरेह तो ही अगर मीस मेरे अब यह करखे मुझे अगर और लोग इतना ज़ादा से पॉटो लगार आजाओ तो क्या होगा कि अगर यह दूरा कोई फोटो खिच पोगोरा हो और उसके बाद फोटो किछना होगा, ऐसा हो सकता है, कि त्यूबों बहुत ही जाता फोकस्के से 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 कामेरे को लेकर Okay, I was joking, ऐसा नहीं होने बाला है, रियर में भी camera लेकिन फिर भी, U1 is going to be a powerful phone और इसके साथ साथ इसके से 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 कामेरा भी काफी दमदार होने वाला है, regarding the price tag तो दोस्तों, इसके बाद मैं आऊंगा, last news में जो बहुत लोगों खुश करने वाला है, especially OnePlus users और OnePlus lovers को खुश करने वाला है, flagship lovers को खुश करने वाला है, क्योंकि ये news है, Snapdragon 8150 को लेकर जो December 4 में हवाई में लाँच होने वाला है, और definitely it's a flagship processor, 845 के बाद आने वाला है, बहुत अबीतर के लिए जो code name है, वो है 8150, और यहां पर ही शायद पहली बार Adreno 640 हम लोगों देखने को मिलेगा, तो हाँ, यही वो processor जो Bionic, 812 Bionic से भी powerful है, और देखना होगा कॉन सा कंपनी पहली इस प्रोडसर को यूज करता है, और अपने फोन में डालता है, मैं सोच रहा ह यही आएगा, यही नॉर्मली ऐसा होता है, हम लोगों ने देखा है, तो X10 या फिर Xiaomi भी पहले patent ले सकता है, पहला lot लोग खड़ी सकते है, और कुछ flagship लोग ला सकते हैं, तो either I personally think, के यह यह Xiaomi होगा, या फिर Samsung होगा, लगड़ा है कि शायद सामसंग होगा, क्योंकि उनके ज्यादा पैसा है और Qualcomm के साथ उनका अलग सा ही एक deal होता है, लेकिन at the same time Xiaomi भी काफी अच्छा-च्छा फ्लैक्शिप फोन लोग लांच कर रहे हैं, जो दुनिया भर में यूटुबर्स को, यह फेमस यूटुबर्स को काफी पसंद है, तो हो भी सकता है कि Xiaomi थोड़ा एक् एक्सपर्ट है, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मुझे उमीद आपके वीडियो अच्छा लगा होगा और आपसे फिल्म लगात होगी में इस वीडियो में